फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है Retro Studies में, जिसमें आज हम लोग English का class 10th का सिलेबस कवर करेंगे। फर्स्ट फ्लाइट का जो पहला चैप्टर है A letter to God, उसका फुल समरी हम लोग देखेंगे। ये जो चैप्टर है इसमें एक लेंचो नाम का फार्मर रहता है और उसका जो हाउस रहता है वो एक वैली में होता है। हम लोग पॉइंट वाइज देखते चलते हैं। Lencho's house and crop.
Lencho had his lonely house in the valley. It was situated on the top of a low hill. From there, one could see the river and the field. Lencho had good crops, but it needed rain badly.
बताया जा रहा है कि जो लेंचो रहता है उसका घर, अ, एक वैली में सिचुएटेड रहता है और एक ऐसे लो हिल पे होता है जहाँ से वो आसानी से, अ, रिवर को देख सकता है, फील्ड्स को देख सकता है। और लेंचो चूँकि, अ, फार्मर रहता है तो उसका जो क्रॉप हुआ रहता है वो बहुत अच्छा हुआ रहता है, लेकिन कंडीशन ये भी होता है कि उसको किस चीज़ की आवश्यकता होती है, उसको रेन की आवश्यकता होती है, वो भी बुरी तरीके से, ठीक ना। बुरी तरीके का मतलब, अ, ये है कि अच्छे तरीके से चाहिए होता है। क्या होता है, सेकंड पॉइंट देखेंगे, जो मेन पॉइंट है कि रेन स्टार्ट हो जाता है, है ना। लेंचो स्काई की तरफ देखता है और इस, अ, स्पेशली नॉर्थ के साइड में देखता है। वो क्या देखता है कि क्लाउड दिखाई दे रहे होते हैं, क्लाउड जो काले बादल दिखाई दे रहे होते हैं, बारिश लेके आ रहे होते हैं। उसकी जो बीवी रहती है लेंचो की, वो खाना बना रही होती है, रात का खाना सपर बना रही होती है। जो लेंचो होता है वो उससे कहता है कि अगर भगवान चाहेंगे तो बारिश ज़रूर होगी। और ये बात कहने के बाद तुरंत बड़े-बड़े बूंद बरसने लगते हैं। लेंचो बाहर जाके देखता है, क्या देखता है कि जो बारिश की बूंद है उसकी बॉडी पे आके गिर रही हैं। वो बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ, बहुत ज़्यादा, अ, ग्लैड फील किया। इसलिए फील किया क्योंकि वो उस समय उस, अ, ड्रॉप ऑफ रेन को नए नए कोइन से क्या करने लगा था, रिलेट करना स्टार्ट कर दिया था, है ना। नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे कि बारिश तो होती है, वो बहुत प्रसन्न होता है, लेकिन हेल स्टॉर्म के वजह से बहुत उसको घाटा सहना पड़ता है। But soon the hail rain on everywhere, और तुरंत ही चारों तरफ हेल स्टॉर्म दिखाई देने लगता है, बर्फ दिखने लगता है, बर्फ दिखने लगता है। वो बर्फ बारिश की बूंद की तरह बर्फ चारों तरफ फैल जाता है। जो फील्ड उसका रहता है वो वाइट कलर में दिखाई देने लगता है। फील्ड बिकेम वाइट। ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो नमक से कवर हो चुका है। जो उसका क्रॉप रहता है वो टोटली डिस्ट्रॉयड हो गया रहता है। और ये चीज़ देखने के बाद लेंचो का मन उदास हो जाता है, लेंचो स्वयं उदास हो जाता है।
क्योंकि उसका फसल बर्बाद हो गया था, इसके वजह से लेंचो बहुत दुखित हो गया और उसे ऐसा लग रहा था कि आगामी जो साल है या फिर जिस साल में वो है, जिस ईयर में है, उस ईयर उसे भूख भूखमरी से मरना पड़ेगा, क्योंकि उसका जो फसल होता है वो डिस्ट्रॉय हो गया होता है और उसके पास कोई भी थोड़ा सा भी सीड नहीं होता है कि वो नेक्स्ट क्रॉप के लिए उसको यूज़ में ला सके। तो फाइनली इसको एक आइडिया सोचता है, जैसे कि हमारे मन में विचार आता है कि अगर ऐस ये सारी चीज़ें होती है, दैविक घटनाएँ, तो हम लोग भगवान को आ, कहते हैं कि भगवान के कारण ही हुआ है। तो इसके भी मन में ऐसा ही कुछ विचार आता है और वो उठता है, कलम लेता है, कॉपी लेता है, एक एनवलप लेता है और भगवान को मैसेज करने का प्रयास करता है। भगवान के पास लेटर के माध्यम से मैसेज करने का प्रयास करता है, लेटर लिखता है, है ना। क्या होता है कि बस उसके पास एक सिंगल होप रहता है, एक उम्मीद की किरण बस वही रहता है कि भगवान चाहेंगे, भगवान अगर चाहेंगे तो कोई भी भूख के कारण उसके घर में मरेगा नहीं, भले फसल खराब ही क्यों नहीं हो गई है। उसके अंदर भगवान के प्रति एक ग्रेट बिलीव था, एक सच्ची निष्ठा, एक सच्चा भक्ति कि जो भी होगा अच्छा होगा, भगवान उसके साथ हैं। आगे क्या होता है कि अगले संडे को वो पोस्ट ऑफिस में जाता है, पोस्ट ऑफिस जाता है और वहाँ पे जाने के बाद वो पत्र लिखता है भगवान के पास और पत्र में लिखता है कि हे प्रभु, आप हमारे लिए 100 पेसोस भेज दीजिए। 100 पेसोस अगर अपने हिसाब से देखा जाए तो पैसे की डिमांड कर रहा है, जैसे हम कह सकते हैं कि 100 रुपये की डिमांड, ठीक है। और जब वो लेटर लिखता है तो लेटर में एड्रेस जो डालता है गॉड का, वहाँ पे लिख देता है गॉड। नेक्स्ट पॉइंट है post master collects money for Lencho. होता क्या है कि जो पोस्ट मास्टर होता है वो एक एम्प्लॉय होता है पोस्ट ऑफिस में, और जो उसमें काम कर रहा होता है व्यक्ति, जैसे डाकिया कह ले कह सकते हैं, उसमें भी अलग-अलग पोस्ट होते हैं। तो जो लोअर पोस्ट पे रहता है उसको ये लेटर मिलता है जो लेंचो लिखा होता है, और वो लेंचो वाला लेटर लेके जाता है अपने सीनियर जो रहता है पोस्ट मास्टर उस पोस्ट ऑफिस में, उसके पास। और पोस्ट मास्टर जब देखता है वो हंसने लगता है। क्यों हंसता है? वो देखता है कि एक व्यक्ति है जो कि भगवान के पास मैसेज पहुंचाने का प्रयास कर रहा है, लेटर पे लिखा है एड्रेस के रूप में God. He wish to have such faith in God. क्योंकि जो पोस्ट मास्टर रहता है उसके मन के अंदर एक अलग सी प्रसन्नता होती है ये देख के कि कोई ऐसा भी व्यक्ति है जो कि इतना निष्ठा रखा हुआ है भगवान में। वो अपने हिसाब से कुछ आइडिया लगाता है, हाँ, कि इस लेटर का आंसर हमें देना चाहिए। लेकिन जब रीड करता है तो वो क्या फाइंड करता है पोस्ट मास्टर कि उसमें लेंचो ने अपने सारे दुख, दर्द, कष्ट, पीड़ा, व्यथा सब व्यक्त किया हुआ है और वो बताता है कि अगर हमारे पास इतने पैसे हो जाएंगे, अगर प्रभु आप हमारे पास इतना पैसा भेज देंगे तो हम हम इस साल भूखे नहीं मरेंगे। और it was to keep the faith of the writer. अब क्या था कि इसने लिखा हुआ था लेंचो, लेंचो ने ये लेटर लिखा हुआ था तो राइटर वही हुआ, तो उसके फेथ को रखने के लिए क्या करता है, उसके, उसके उस ईमानदारी को देखते हुए, <clears throat> जो भगवान के प्रति जो श्रद्धा है उस भक्ति को देखते हुए वो कहता है कि इस लेटर का जवाब दिया जाएगा उस, उस इंसान को जिस इंसान ने ऐसा लिख के भगवान के लिए मैसेज पहुंचाने के लिए हमारे ऑफ, पोस्ट ऑफिस में आया हुआ है। तो वो क्या करता है कि एज़ पर हेल्प, है ना, as per help, helping hand आगे बढ़ाता हुआ जो पोस्ट मास्टर रहता है अपने दोस्तों से क्या करता है, कुछ पैसा ले लेता है, कहता है कि एक डोनेशन के रूप में दे दो ताकि उस व्यक्ति के फेथ को कमज़ोर ना माना जाए, उसका, उस व्यक्ति का फेथ और भी ज़्यादा मजबूत रहे। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, money sent to Lencho. Finally money Lencho के पास तो आता है। Post master could collect only 70 pesos this way, put the money in an envelope and addressed it to Lencho. क्या होता है कि पोस्ट मास्टर जो रहता है अपने एम्प्लॉयज़ और अपने फ्रेंड्स से वो कुछ ही पैसा कलेक्ट कर पाता है, कुछ ही पैसा सेवनटीन पेसोस के आसपास वो कलेक्ट कर पाता है और उसे एनवलप में डाल के और लेंचो के एड्रेस पे वो भेज देता है और उसमें एड्रेस लिखता है कि कहाँ से ये आया हुआ है, तो उस वहाँ पे एक सिंगल वर्ड लिखता है गॉड, मतलब भगवान ने सिग्नेचर किया, भगवान ने लेंचो के पास पैसा भेजा है, ऐसा लेंचो को समझ आ जाए। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे, Lencho receives the money. Lencho पैसा रिसीव करता है। Following Sunday, Lencho came to the post office. He asked if there was any letter for him. He was given that letter. अब यहाँ पे एड्रेस तो हम लोगों ने देखा, money, money sent to Lencho, money तो भेजने वाली बात हुई, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो जा रहा है कि मनी एक्चुअल में पैसा, पैसा जो था एनवलप के साथ भेजा नहीं गया था, है ना। लेकिन लेंचो जब पैसा टाइम पे नहीं मिला तो लेंचो वापस उस पोस्ट ऑफिस में आया और पूछा कि क्या मेरे लिए कोई लेटर आया है क्या। और उस टाइम लेंचो को क्या किया गया कि वो लेटर दे दिया गया। लेंचो लेने के बाद किसी प्रकार का कोई सरप्राइजिंग रिएक्शन नहीं दिया और उसमें क्या वो देखा, पैसा देखा। पहले तो पैसा लिया, लेने के बाद वो पैसा काउंट किया, कोई भी इंसान काउंट करता है, और पैसा लेके काउंट किया और काउंट होने का, काउंट करने के बाद वो बहुत गुस्सा हुआ। हाँ, वो कहता है कि भगवान ऐसा कर ही नहीं सकते, ऐसा मिस्टेक वो कर ही नहीं सकते। He feel that God could not have made mistake. वो कहता है कि भगवान इस प्रकार का मिस्टेक कर ही नहीं सकते। भाई तो मिस्टेक कौन किया है, मन में तो दूसरी बात चलने लगी थी। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, इसमें सब क्लियर हो जाएगा कि Lencho's letter to God calls post office employees crook. क्या होता है इस पॉइंट में हम लोग देखेंगे कि लेंचो जो लेटर भगवान से उसको प्राप्त हुआ रहता है, उस लेटर को प्राप्त करने के बाद, पैसे को प्राप्त करने के बाद क्या करता है कि जो ऑफिस के एम्प्लॉयज़ होते हैं उन लोग को वो क्रुक्स कहता है, बंच ऑफ क्रुक्स कहता है। अब भाई क्रुक्स क्यों कहता है? उसके मन में ये विचार आ जाता है कि अरे भगवान से ऐसी गलती हो ही नहीं सकती। हाँ, उसके तुरंत बाद वो लेंचो फिर से एक और पत्र लिखता है भगवान को और उसको मेल बॉक्स में डाल देता है। अब भगवान के पास तो वो पहुंच नहीं रहा था, वो तो पहुंच रहा था पोस्ट मास्टर के पास। पोस्ट मास्टर क्या करता है, ओपन करता है। ओपन करने के बाद क्या देखता है कि लेंचो उस लेटर में क्या लिखा है कि वो पैसा तो रिसीव किया, लेकिन कितना किया, सेवेंटी, मांगा था कितना, सौ, सत्तर बस वो रिसीव किया। अब कहता है भगवान को लेटर लिख के उसमें बोला रहता है वो कि देखिए भगवान, आपने हमको, हमने सौ मांगा, आपने सत्तर भेजा, अब देखिए ये गलत बात है, आप हमको तीस और भेज दीजिए, मतलब जो बचा हुआ है वो हमको भेज दीजिए। लेकिन भगवान कैसे भेज सकते हैं, हाँ मेल के थ्रू कैसे भेज सकते हैं, पॉसिबल नहीं है। अब क्या होता है कि लेंचो के मन में ये हमेशा से प्रश्न बन जाता है। हमेशा से प्रश्न बनने का मतलब ये है कि लेंचो के मन में एक बात बैठ जाता है कि पैसा भगवान भेजे होंगे पूरा, लेकिन जो ऑफिस के ये एम्प्लॉयज़ हैं ये क्या किए होंगे, उसमें से थर्टी, थर्टी पेसोस क्या कर लिए होंगे, चुरा लिए होंगे। और फाइनली यहाँ पे आपका जो ये चैप्टर है समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.